इस भागदौड़ भरी जिंदगी में आमतौर पर कई लोगों को नींद पूरी ना होने की शिकायत रहती है। यात्रा के दौरान आमतौर पर नींद आना बड़ी सहज बात है और यात्रा के दौरान कई लोग अपनी नींद पूरी कर लेते हैं। पर एक ऐसी बस सेवा शुरू हुई है जो यात्रियों को ना एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है, पर सिर्फ और सिर्फ उन लोगों की नींद पूरी करने के लिए ये बस सेवा शुरू की गई है। और ये बस सेवा कहाँ शुरू हुई है और किस वजह से इसको शुरू किया गया है, ये हम आपको ये खबर में बताते हैं।
यात्रा करते समय नींद आना बड़ी कॉमन बात है। खासकर बस की यात्रा के दौरान हवा के ठंडे झोंके से अपने आप ही झपकी आने लगती है। ऐसे लोगों के लिए एक कंपनी ने अनोखी और नायाब सेवा शुरू की है। एक ट्रैवल कंपनी ने उन लोगों के लिए बस सेवा शुरू की है जो ये शिकायत करते हैं कि उन्हें घर में नींद नहीं आती। इस बस सेवा में उन्हें नींद पूरी करने की सुविधा दी जाती है। तो आइए जानते हैं कि इस अनोखी बस सर्विस का क्या मायना है और कहाँ ये बस सर्विस शुरू हुई है। Hong Kong की एक bus tour कंपनी ने उलू ट्रैवल नाम की ये कंपनी है जिन्होंने ये अनोखी शुरुआत की है, जिसमें यात्रा के दौरान नींद पूरी करने की सुविधा दी जाती है। पाँच घंटे की इस बस यात्रा के लिए यात्रियों को टिकट ज़रूर लेना पड़ेगा, लेकिन वे उनका उपयोग किसी गंतव्य पर पहुंचने के लिए नहीं बल्कि बस में सोने के लिए करेंगे। कंपनी की ये डबल डेकर बस शहर में सैंतालीस किलोमीटर का चक्कर पाँच घंटे में लगाती है। इसके बाद यात्रियों को वहीं लाकर छोड़ दिया जाता है जहां से यात्रा की शुरुआत हुई थी। इस बस का किराया आप कौन सी सर्विस चुनते हैं उसके अनुसार होता है। टिकट की कीमत डेक और सीटों की स्थिति के आधार पर तय की जाती है। यात्रा करने के लिए टिकट की कीमत एक हज़ार रुपये से तीन हज़ार आठ सौ रुपये तक है। इस अनोखी बस में यात्री अच्छे से सो सके इसके लिए उन्हें आई मास्क और ईयर प्लग भी दी जाते हैं। sleeping bus tour की शुरुआत कुछ दिन पहले ही हुई और इसे लोग इतना पसंद कर रहे हैं कि इसके पहले टूर की सारी टिकटें बुक हो गई। कुछ ही देर में ये पूरी टिकटें बुक हो गई। यात्रा शुरू होने से पहले ये बस एक होटल में रुकती है जहां पर यात्री भर पेट खाना खाते हैं ताकि उन्हें रात को अच्छी नींद आ सके। इसके बाद बस धीमी गति से चलती रहती है और पाँच घंटे की यात्रा के बाद बस उसी स्थान पर आकर रुकती है जहां से इस यात्रा की शुरुआत हुई। अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ आसान। Brg News आपके मोबाइल स्क्रीन पर। आज ही Brg News की mobile app Google Play Store और ऐप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुड़े रहें।